अप्रैल दो हज़ार बाईस की शुरुआत होने वाली है, तो आप लोगों के मन में यह जरूर होगा कि आपका अप्रैल माह कैसा जाएगा। तो आज मैं इसी संदर्भ में अपनी बारह राशियों की अप्रैल माह का राशिफल लेकर प्रस्तुत हुआ हूं, जिसमें आज हम Mesh Rashi से Meen Rashi तक का संपूर्ण राशिफल आपके सामने रखेंगे। यह माह आपके लिए किस प्रकार के परिणाम लेकर आया है, आपको अप्रैल माह क्या लाभ देने जा रहा है, क्या हानि देने जा रहा है और किस प्रकार की चुनौतियां आपके जीवन में आने वाली हैं, इस समस्त पर आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे। यह जो राशिफल होगा किसी भी जातक के चंद्र कुंडली के ग्रहों के गोचर को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, तो इसे आप अपनी चंद्र कुंडली के अनुसार से भी देख सकते हैं। तो वीडियो की शुरुआत करने से पहले अगर कोई दर्शक चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं Mesh राशि के लिए अप्रैल दो हज़ार बाईस किस प्रकार के परिणाम लेकर आया है। Mesh राशि के जातकों के लिए अप्रैल माह में कई क्षेत्रों में तो सफलता मिल पाएगी, लेकिन कई क्षेत्रों में कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ेगा। दसवें भाव में शनि की मौजूदगी के चलते आप अपने करियर में कड़ी मेहनत करेंगे। हालांकि इसके बावजूद भी नौकरी पेशा जातकों के लिए यह समय मुश्किलों भरा साबित होने वाला है। हालांकि छात्र जातकों के लिए यह माह काफी शुभ रहने वाला है, क्योंकि इस दौरान देवगुरु बृहस्पति, शुक्र और मंगल आपके एकादश भाव में मौजूद रहेंगे, जहां से वह अपनी सप्तम दृष्टि आपके पंचम भाव पर डालने वाले हैं, जिसे हम शिक्षा का भाव बोलते हैं। हालांकि राहु इस दौरान आपके दूसरे भाव में और शनि ग्रह आपके दसम भाव में रहेंगे, इसलिए यह संभव बन रहा है कि आपके पारिवारिक जीवन में तनाव बढ़ सकता है। यहीं आर्थिक पक्ष की अगर हम बात करें तो धन और आय के भाव में राहु और देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव होने की वजह से आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहने वाला है। व्यापारी जातकों के लिए अप्रैल का माह शुभ फल लेकर आया है। अगर कोई पूर्व में छोटी छोटी बीमारियां आपको चल रही थी तो उससे भी आपको इस समय अवधि में राहत मिलेगी। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए यह महीना जीवन के सभी पहलुओं में शुभ साबित होने वाला है। दसम भाव पर बृहस्पति, मंगल और शुक्र की मौजूदगी आपको भाग्य का साथ दिलाने वाले हैं, जिसके प्रभाव स्वरूप आपको अपने नौकरी या कार्य क्षेत्र में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। छात्रों के लिए भी यह समय अवधि बहुत शानदार रहने वाली है। देवगुरु बृहस्पति, शुक्र और मंगल की दसम भाव में बैठकर चतुर्थ भाव में दृष्टि रहने वाली है, जिसकी वजह से इस समय अवधि में आपको पर्याप्त मात्रा में सुख सुविधाएं प्राप्त होंगी। हालांकि पारिवारिक मामलों में कुछ तनाव बढ़ सकता है। अगर हम प्रेम जीवन की बात करें तो आपका इस समय अवधि के दौरान प्रेम जीवन सामान्य रहने वाला है।
जीवन साथी के साथ रिश्तों में सुधार आएगा और आपके रिश्ते भी मजबूत होंगे। अगर हम Mithun Rashi की बात करें, अप्रैल दो हज़ार बाईस Mithun Rashi के जातकों के लिए समृद्धि लेकर आने वाला है। इस दौरान इस राशि के स्वामी बुध दसम भाव में स्थित होंगे, जिससे नौकरी पेशा जातकों को अपने कार्य क्षेत्र पर प्रमोशन की प्राप्ति हो सकती है। व्यापारी जातक भी इस समय अवधि के दौरान अपने व्यापार में विस्तार कर पाएंगे, क्योंकि इस समय अवधि में देवगुरु बृहस्पति आपके नवम भाव पर रहने वाले हैं। इसलिए छात्रों के लिए भी यह समय अवधि शानदार रहने वाली है। महीने की शुरुआत में शनि की दृष्टि द्वितीय भाव में होने की वजह से आपके पारिवारिक कलह में वृद्धि हो सकती है। इस दौरान किसी मामूली बात पर भी आपके तर्क वितर्क हो सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ आपका प्रेम जीवन शानदार रहने वाला है। नौकरी पेशा लोगों के लिए उनकी आमदनी के रास्ते खुलने वाले हैं। अगर आप किसी रोग से पीड़ित हैं तो इस समय अवधि में आपको उसका भी समाधान मिल सकता है। अगर हम Kark राशि की बात करें, Kark राशि के जातकों के लिए अप्रैल माह विभिन्न क्षेत्रों में सफलता लेकर आने वाला है। विदेशी संस्थानों में काम करने वाले जातकों के लिए यह अवधि बहुत शुभ रहने वाली है, क्योंकि दसम भाव का स्वामी मंगल आठवें भाव में देवगुरु बृहस्पति के साथ मौजूद होंगे। इस दौरान आपको रोजगार के भी नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं। इस राशि के जो भी छात्र जातक विदेश में या कॉलेज में पढ़ाई करना चाह रहे हैं, उनके लिए यह समयावधि शानदार रहने वाली है। आप इस दौरान विदेश में पढ़ाई करने भी जा सकते हैं। हालांकि प्रेम जीवन की अगर हम बात करें तो प्रेम जीवन के लिहाज से आपके लिए यह समय अवधि थोड़ी चुनौतीपूर्ण रह सकती है और प्रेमियों के बीच दूरियां बढ़ सकती हैं। नौकरी पेशा जातकों के प्रमोशन और आमदनी के रास्ते खुलेंगे। राहु के ग्यारहवें भाव में विराजमान होने की वजह से आपके आय में वृद्धि होगी और आपको गंभीर बीमारियों से भी मुक्ति मिल पाएगी। बात करते हैं Singh राशि की। Singh राशि के जातकों के लिए यह महीना खुशहाली भरा रहने वाला है। राहु के दसम भाव में होने से आपको अपने कार्य क्षेत्र में उन्नति की प्राप्ति होगी। व्यवसायी जातकों के लिए भी यह महीना बहुत शुभ रहने वाला है। महीने के दूसरे भाग में विदेशी व्यापार से जुड़े हुए लोगों को अनुकूल ग्रहों की स्थिति की वजह से लाभ की प्राप्ति होगी। छात्र जातकों को भी अप्रैल माह में शुभ परिणाम प्राप्त हो पाएंगे। गुरु के सप्तम भाव में शुक्र ग्रह के साथ विराजमान होने से आपके प्रेम जीवन में भी खुशहाली आने वाली है। पार्टनर के साथ आपके रिश्ते और प्यार में मजबूती बढ़ेगी। इस दौरान आपके मानसिक और शारीरिक दूरी में कमी देखी जाएगी। अगर हम आर्थिक स्थिति की बात करें तो अप्रैल माह में आपकी आर्थिक स्थिति स्थिर रहने वाली है। हालांकि बुध की स्थिति के कारण आपको बीच में लाभ की प्राप्ति भी हो सकती है। हालांकि स्वास्थ्य संबंधित कुछ परेशानियां आपको अप्रैल माह में परेशान कर सकती हैं। हालांकि जो ग्रहों की स्थिति बनी हुई है वह आपके गंभीर रोगों को दूर करने के लिए बहुत शुभ साबित होगा। अगर जीवन साथी को कोई स्वास्थ्य से संबंधित समस्या थी तो उसमें भी आपको सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। अगर हम कन्या राशि की बात करें, कन्या राशि के जातकों के लिए यह महीना विशिष्ट रहने वाला है। हालांकि कुछ परेशानियां आपको इस महीने में झेलनी पड़ सकती है, क्योंकि इस दौरान आपका दसम भाव का स्वामी बुध अष्टम भाव में विराजमान होने वाले हैं, जिसके कारण आपको करियर में उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों को काम से जुड़े हुए तनाव से भी गुजरना पड़ सकता है। हालांकि इस राशि के व्यवसायी जातकों के लिए खास तौर पर जो विदेशी व्यापार से जुड़े हुए हैं उनके लिए यह महीना लाभ की स्थिति लेकर आया है। इस समय अवधि में आपका पारिवारिक जीवन भी थोड़ा कठिनाइयों भरा रहेगा, क्योंकि इस दौरान शुक्र छठे भाव में विराजमान होने वाले हैं। इसके प्रभाव स्वरूप भाइयों के बीच झगड़ा बढ़ सकता है। पंचम भाव में शनि के साथ मंगल की युति होने की वजह से प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन में तनाव और परेशानियां बढ़ सकती हैं। इस समय अवधि में आपकी आर्थिक स्थिति अनुकूल बनी रहेगी। कोई अगर अटका हुआ धन था वह भी इस समय अवधि में आपको वापस मिल सकता है। और स्वास्थ्य की अगर हम बात करें तो स्वास्थ्य के मामले में इस महीने में आपको राहत मिलने वाली है। बात करते हैं तुला राशि की। अप्रैल दो हज़ार बाईस का महीना आपके जीवन में कई सफलता लेकर आने वाला है। दसम भाव में मंगल और शनि की पूर्ण दृष्टि आपको कार्य क्षेत्र में प्रगति देगी। इसके अलावा आप व्यवसाय में भी व्यवसाय के विस्तार के लिए नए नए तरीके ढूंढ सकते हैं। इस दौरान छात्र जातकों के लिए शुक्र मंगल के साथ देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में होने की वजह से बहुत शुभ परिणाम देने वाले हैं। प्रेम जीवन की अगर हम बात करें तो आपका प्रेम जीवन अप्रैल के माह में अच्छा रहने वाला है और कुछ अविवाहित जातक विवाह बंधन में भी बच सकते हैं। शनि के पंचम भाव में गोचर और सूर्य के सप्तम भाव में विराजमान होने की वजह से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत और स्थिर रहने वाली है। सरकारी नौकरी करने वाले जातकों को लाभ की प्राप्ति होगी और आपको पदोन्नति भी मिल सकती है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी यह महीना आपके लिए शुभ रहने वाला है। छठे भाव पर सूर्य की स्थिति आपके स्वास्थ्य में सुधार लेकर आएगा। बात करते हैं Vrishchik राशि की। Vrishchik राशि के जातकों के लिए अप्रैल का माह कई क्षेत्रों में सफलता लेकर आने वाला है, क्योंकि गोचर के दौरान सूर्य आपके पंचम भाव में विराजमान होंगे। कर्म भाव पर मंगल और देवगुरु बृहस्पति की पूर्ण दृष्टि होने की वजह से आपको कार्य क्षेत्र में पदोन्नति और वेतन वृद्धि मिल सकती है। छात्र जातकों को भी इस समय अवधि में लाभ की प्राप्ति होगी।
पंचम भाव के स्वामी बृहस्पति चतुर्थ भाव में स्थित है, जिसकी वजह से इस दौरान छात्र जातकों को शानदार परिणाम प्राप्त होंगे। वहीं दूसरी तरफ Vrishchik राशि के जातकों की आर्थिक स्थिति स्थिर बनी रहेगी। बृहस्पति, शुक्र और मंगल यह सभी ग्रह आपके चतुर्थ भाव में रहेंगे, जिससे आप अधिक धन कमाने और सुख सुविधाओं के साधनों को एकत्रित करने में सफल रह पाएंगे। इस राशि के कई जातकों को अज्ञात स्रोतों से धन की प्राप्ति हो सकती है। स्वास्थ्य की अगर हम बात करें तो पूर्व में कोई स्वास्थ्य से संबंधित समस्या चल रही थी तो वह भी इस समय अवधि में दूर हो जाएगी। चतुर्थ भाव में मंगल, शुक्र और देवगुरु बृहस्पति की स्थिति आपकी बाधाओं को दूर करने में सहायता देगी। बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के जातकों के लिए अप्रैल का माह औसत रहने वाला है। हालांकि कुछ हिस्सों में आपको सफलता की प्राप्ति भी होगी, वहीं कुछ मोर्चों पर परेशानियों के भी ज्यादा चांस बन रहे हैं। दसम भाव के स्वामी बुध इस समय अवधि में आपके पंचम भाव पर रहने वाले हैं, जो आपको कार्यों में सफलता दिलाएंगे। इस समय अवधि में कुछ जातकों को नौकरी के नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं। सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को लाभ की प्राप्ति होगी। अगर हम विद्यार्थी जातकों की बात करें तो उनको इस समय अवधि में कड़ी मेहनत करनी होगी। हालांकि जो छात्र प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें अपने क्षेत्र में सफलता की प्राप्ति होगी। आप इस समय अवधि में विदेश जाकर पढ़ाई करने का विकल्प भी चुन सकते हैं। आप और आपके परिवार के बीच सामंजस्य बना रहेगा। पंचम भाव पर बुध की उपस्थिति आपके प्रेम जीवन के लिहाज से बहुत लाभकारी सिद्ध होगी। इस समय अवधि में आपके और आपके जीवन साथी के बीच विश्वास में भी वृद्धि होने वाली है। व्यापारी जातकों को अपने क्षेत्र में लाभ की प्राप्ति होगी। नौकरी पेशा जातकों को भी धन कमाने के नए नए अवसर प्राप्त होंगे। हालांकि सेहत के लिहाज से आपको सावधान रहना होगा, अन्यथा कुछ दिक्कतें खड़ी हो सकती है। बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लिए अप्रैल का महीना उन्नति और सफलता लेकर आया है। इस दौरान दसम भाव के स्वामी शुक्र देवगुरु बृहस्पति के साथ द्वितीय भाव में विराजमान होंगे, जिसके फलस्वरूप आपको अपने पेशेवर जीवन में सफलता प्राप्त करने में सहायता प्राप्त होगी। परिवार में आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। इस दौरान आपके अपने दोस्तों और परिवार के साथ अच्छे संबंध बने रहेंगे। दूसरे भाव पर शुक्र की उपस्थिति आपको सच्चे प्रेम की प्रबल संभावना प्रदान कर रही है। आप अप्रैल माह में अपने पार्टनर के साथ क्वालिटी समय बिता पाएंगे। हालांकि छोटा मोटा तनाव भी आपको इस समय अवधि में परेशान कर सकता है। इस समय अवधि के दौरान आपकी आर्थिक स्थिति स्थिर बनी रहेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी परिस्थितियां काफी स्थिर रहने वाली हैं, लेकिन बुध की चतुर्थ भाव में केतु के साथ युति महीने के दूसरे भाग में आपके जीवन में छोटी मोटी परेशानियों की वजह बन सकता है। ऐसे में आपको सावधान रहना होगा। बात करते हैं Kumbh राशि की।
Kumbh राशि के लिए आर्थिक पक्ष और करियर पक्ष के लिहाज से यह महीना काफी अनुकूल सिद्ध होगा। हालांकि पारिवारिक जीवन में आपका विवाद हो सकता है, जिसकी वजह से आपके तनाव में वृद्धि होगी। इस महीने में आपके पारिवारिक समस्याओं में वृद्धि होने वाली है। बुध का तीसरे भाव में स्थित होना जो आपके किसी भी संदेह के समाधान में आपकी मदद करने वाला है। आप अप्रैल माह में अपने पार्टनर के साथ क्वालिटी समय बिता पाएंगे। आप इस समय अवधि में ज्यादा रोमांटिक हो सकते हैं। आपकी वित्तीय स्थिति भी अप्रैल माह में स्थिर रहने वाली है। हालांकि स्वास्थ्य मोर्चे पर छोटी मोटी परेशानियां आपको परेशान कर सकती हैं, लेकिन कोई बड़ी बीमारी होने की आशंका नहीं बन रही है। बात करते हैं आज की अपनी अंतिम राशि Meen राशि की। Meen राशि के जातकों के लिए अप्रैल माह मिश्रित परिणाम लेकर आया है। पेशेवर जीवन के मामले में आपको इस समय अवधि में चुनौती का सामना करना पड़ेगा। नौकरी में भी कुछ रुकावटें उत्पन्न हो सकती है, जिसके कारण आप स्वयं को तनावग्रस्त महसूस करेंगे। हालांकि वहीं छात्रों के लिए यह समय अवधि अनुकूल रहने वाली है। पंचम भाव में शनि की पूर्ण दृष्टि के चलते आपको अतिरिक्त प्रयास करने होंगे। हालांकि आपको परिणाम शुभ मिलेंगे। पंचम भाव में मंगल और शनि की पूर्ण दृष्टि के चलते आपके प्रेम जीवन में समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। प्रेमियों के बीच मनमुटाव की स्थिति बढ़ सकती है। आर्थिक दृष्टिकोण से यह समय अवधि आपके अनुकूल रहने वाली है। सेहत के लिहाज से भी अप्रैल का माह आपके लिए शुभ साबित होगा। छठे भाव पर मंगल और शुक्र की पूर्ण दृष्टि आपको रोगों से मुक्ति दिलाने का कार्य करेगी। शनि के बारहवें भाव में गोचर करने की वजह से आपको बड़े रोगों और बीमारियों से भी मुक्ति मिलेगी। तो यह अप्रैल दो हज़ार बाईस का मासिक राशिफल था। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिखें। धन्यवाद।